कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में, जहां हम लोग आजकल क्रैश कोर्स की क्लासेस देख रहे हैं। और आज लगभग 10 दिनों के बाद, यानी मान के चलिए 10 दिन तो हो ही गए हैं जब लास्ट टाइम क्रैश कोर्स की क्लास आई थी, अब यहाँ से कंटिन्यू रहेगी। उस दौरान आपको पता है मैं छुट्टी में था, तो उस टाइम पे क्लास बनाना पॉसिबल नहीं था क्रैश कोर्स की। तो यहाँ से आपकी जो क्लासेस हैं क्रैश कोर्स वाली वो रेगुलरली आएंगी। और ये ध्यान देने वाली बात है, सबसे पहले आप लोगों को बधाइयाँ, क्योंकि इकोनॉमी एनसीईआरटी के बाद आज पॉलिटी एनसीईआरटी एंड हो जाएगी, यानी एनसीईआरटी का जो पोर्शन है पॉलिटी और इकोनॉमी वाला वो आपका खत्म हो जाएगा आज की क्लास के साथ, ठीक है। इसके बाद जो आपकी जीएस वाली पोर्शन है वो क्रैश कोर्स में एंशिएंट हिस्ट्री को इंक्लूड किया जाएगा, एंशिएंट और मेडिवल हिस्ट्री पे फोकस किया जाएगा सबसे ज़्यादा, ठीक है। तो एंशिएंट और मेडिवल हिस्ट्री के साथ साथ आपकी जो जियोग्राफी की क्लास है, यानी क्रैश कोर्स में, यानी फैक्ट आधारित जो कि एनसीईआरटी बेस्ड होती है, वो यहाँ से कराया जाएगा। तो हम लोग मान के चले लगभग पचास पचपन साठ क्लास या पैंसठ क्लास जब होंगे तो हमारा जीएस का पोर्शन ओवरऑल क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा। दूसरी बात, यहाँ से आपको अब इस क्लास में उत्तराखंड की क्लासेज, उत्तराखंड का नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है मिलने लगेगा। और उत्तराखंड हम किस तरीके से लेके चलेंगे, जैसे हमने हिस्ट्री वाला पोर्शन पकड़ा तो एक सिरे से हम इतिहास के इंपॉर्टेंट फैक्ट एंड करेंगे क्रैश कोर्स में, दूसरे सिरे से हम जिला सीरीज के फैक्ट एंड करेंगे, तीसरे में हम इंडिविजुअल टॉपिक के एंड करेंगे, चौथे में हम विविध क्वेश्चन करेंगे। यानी कहीं ना कहीं क्योंकि उत्तराखंड का मेजर सेक्शन है, चालीस नंबर की उत्तराखंड आनी है, तो आपका जब तक एग्जाम हो नाइन्टी क्लासेस तक हम उत्तराखंड को इस तरीके से अब यहाँ से लेके चलने वाले हैं, ठीक है। तो बहुत ईजिली वो भी हम लोग क्या कर जाएंगे, एंड कर जाएंगे। हालांकि बहुत नए फैक्ट नहीं मिलेंगे, क्योंकि नए फैक्ट मिला अगर मैं दूं आपको फिर काहे का क्रैश कोर्स रहा, ऐसे क्वेश्चन बता दिए जो आएंगे ही नहीं पेपर में, तो क्या मतलब क्रैश कोर्स कहेंगे। हम लोग वही पढ़ेंगे जो हमने पढ़ा है, उसी में से हम सेलेक्टिव निकालेंगे। हाँ, कहीं कहीं नए फैक्ट नई चीजें आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। सेकंड बात ये थी। तीसरी बात, अब जो कई नए बच्चे हैं, जैसे वो क्या कहते हैं कि सर कहाँ से तैयारी करें, कैसे तैयारी करें, हम नए जुड़े हैं, अभी भी पढ़ना शुरू किया है। बहुत जल्दी सभी छात्रों के लिए एक नया बैच शुरू होगा जिसमें हम बेसिक से पढ़ेंगे। जो नए छात्र हैं, चाहे उत्तराखंड बेसिक से पढ़ना हो, उत्तराखंड का इतिहास, उत्तराखंड का भूगोल, उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था, ये सब चीज़ें हैं। इसके अलावा जीएस जनरल स्टडी की जो बेसिक चीज़ें हैं वहाँ से हम पढ़ना शुरू करेंगे। वो फ्रेशर बैच होगा, वो नए बच्चों के लिए होगा जो हाल फिलहाल में ग्रेजुएट हुए हैं या हाल फिलहाल में जिनने तैयारी शुरू की है, या ऐसा कहें जो हाल फिलहाल में इंटरमीडिएट क्लासेस पार करने के बाद वो सोचते हैं कि हम आगे को तैयारी करें, तो उनके लिए वो होगा, ठीक है। बाकी जो बच्चा देखना चाहता है वो देखें। इसके अलावा एक और बात है, कई बच्चे जो है अदर स्टेट से भी इस चैनल पे जुड़े हैं, अदर स्टेट, क्योंकि मैसेज तो आ जाते हैं टेलीग्राम पे या कमेंट सेक्शन में, जैसे सर कहते हैं राजस्थान से जुड़े हैं, उत्तर प्रदेश, वो जीएस की क्लास देखते हैं, उत्तराखंड नहीं देखते हैं। हाँ, उत्तराखंड वो तब देखते थे जब अपर पीसीएस का पेपर था और रेंजर का पेपर था, क्योंकि वो ओपन भर्ती थी तो उसमें होता ही होता है। तो ऐसे बच्चों के लिए भी मैं जो हिंदी भाषी राज्य हैं, चाहे मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान या हरियाणा वगैरह या दिल्ली वगैरह, यहाँ पर जो जनरल चीज़ें आती हैं, इसके अलावा जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम होते हैं, जो वनडे एक दिवसीय एग्जाम होते हैं, या फिर कहें कि जिसमें फैक्ट आधारित होता है, इनको भी मैं निःशुल्क यहाँ पर अब तैयारी कराऊंगा। बहुत जल्दी ये भी आपका शुरू हो जाएगा, जैसे ही मेरा ये क्रैश कोर्स वगैरह कंप्लीट हो जाएगा, प्लानिंग मैं बनाऊंगा, ठीक है। देखिए आज बच्चों आपका डे ट्वेंटी सेवन है, यानी क्रैश कोर्स का डे 27 है, ठीक है। यहाँ आपकी आज क्या हो जाएगी, पहले हमारी इकोनॉमी तो ऑलरेडी हो चुकी है, आज हमारी पॉलिटी भी क्या हो जाएगी, एंड हो जाएगी। तो क्यों ना एक काम करें, हम इसी से शुरुआत करते हैं। और देखिए नर्वस निराश होने की जरूरत नहीं है, मेहनत मैं कर रहा हूँ, मेहनत मेरे साथ आप कर रहे हैं, सब अच्छा होगा। भगवान ने चाहा तो इस बार हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। बहुत ज़्यादा तनावग्रस्त रह के बहुत परेशान होकर पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। देखिए एक चीज़ आपको सबको पता होगी, एक सिंधु नदी जल समझौता था, ठीक है। ये किस वर्ष हुआ था, सिंधु नदी जल समझौता, ठीक है। पहला क्वेश्चन लिख लेना, सिंधु नदी जल समझौता। ये बच्चों इस पे हस्ताक्षर हुए हैं 1960 में, ठीक है। कितने में, 1960 में। और किस किस के बीच है ये, इंडिया और पाकिस्तान के, भारत और पाकिस्तान की, क्योंकि सिंधु नदी इन दोनों देशों के बीच ही बहती है, तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच सिंधु नदी जल समझौता हुआ था। भारत की ओर से जो साइन किए गए थे वो प्रधानमंत्री उस टाइम कौन थे, नेहरू जी थे, जबकि पाकिस्तान की ओर से जो साइन किए गए थे वो अयूब खान ने किए थे, ठीक है, अयूब खान। तो यानी अगर कभी ये पूछता है कि सिंधु नदी जल समझौते में किन दो लोगों ने हस्ताक्षर किए, तो आंसर होगा आपका नेहरू और अयूब खान, ठीक है। अयूब खान और नेहरू जी ने इसमें साइन किए थे। और इसमें जो मध्यस्थता अपनाई थी, यानी जो मीडिएटर था वो था विश्व बैंक, यानी इसमें मध्यस्थता किसकी थी, ये थी बच्चों विश्व बैंक की, ठीक है। किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग इसको इजीली कर सकते हैं। अब अभी सिंधु नदी जल समझौता, सिंधु नदी विवाद क्या था वो अलग चीज़ है, ठीक है। सिंधु नदी के पानी को लेके, बंटवारे को लेके विवाद था भारत पाकिस्तान के बीच, जो कि समझौता 1960 में हुआ। अब इसमें कुछ इस तरीके से है कि कितना परसेंट भारत इसके पानी का यूज करेगा, पाकिस्तान कितना, वो आपका यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है। वो जब आएगा तब आएगा। इंडिया की ओर से, पाकिस्तान की ओर से, और मध्यस्थता किसने अपनाई की थी, विश्व बैंक ने। सेकेंड, यहीं पे जो क्वेश्चन आता है, भारत और इसके संबंध सही हो रहे थे, तो उसके बाद एक और चीज होती है, पाकिस्तान ने भारत पे फिर अटैक कर देता है, उसके बाद ताशकंद एक समझौता होता है, ठीक है, ताशकंद समझौता या ताशकंद समझौता, ये हुआ था बच्चों 1966 यानी 1966 में ताशकंद समझौता हुआ था। उस समय जो भारत के प्रधानमंत्री थे वो शास्त्री जी थे। कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री। पीएम कौन थे भारत के? इंडिया की ओर से लाल बहादुर शास्त्री, जबकि पाकिस्तान की ओर से जिसने साइन किए थे इनका मेजर जनरल जो थे अयूब खान, वही नाम, ठीक है, अयूब खान ये था। और ये ताशकंद जो था बच्चों, ये मध्यस्थता इसमें जो अपनाई थी, यानी मेडिएटर जो था वो था अपने आप में सोवियत संघ, ठीक है, सोवियत रूस जिसको आप लोग बोलते हैं, सोवियत संघ, क्योंकि ये ताशकंद पड़ता ही कहाँ है, अपने आप में रसिया में, यानी रूस का हिस्सा है ताशकंद, तो मतलब सोवियत जो उस टाइम संघ था उसका हिस्सा था, तो वहां पे ये समझौता हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच, यानी इंडिया और पाकिस्तान के बीच हुआ था, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन अगर आपसे कभी ये पूछेगा कि ताशकंद समझौता कब और किसके मध्य हुआ था, इजीली आप लोग इसको कर पाएंगे। इसी तरीके से एक और समझौता हुआ था जब पाकिस्तान डिवाइड हुआ था, आप लोगों को पता होगा, बांग्लादेश एक स्वतंत्र राष्ट्र बना था, उसमें भारत ने भी उसको सहयोग किया था। तो उसके बाद भारत और पाकिस्तान के बीच एक और समझौता हुआ जिसको बोला जाता है शिमला समझौता, ठीक है। ये शिमला समझौता 1945 वाला नहीं है, ये शिमला समझौता जब पाकिस्तान का डिवीजन हुआ उस समय का है। 1972 में शिमला समझौता हुआ था और शिमला समझौता में जो साइन किए गए थे वो इंदिरा गांधी और जुल्फिकार अली भुट्टो जी द्वारा किए गए थे। यानी भारत की जो प्रधानमंत्री थी वो इंदिरा गांधी जी थी, ठीक है, इंदिरा गांधी। और पाकिस्तान की ओर से किया इसने क्या था, जुल्फिकार अली भुट्टो जी ने। यानी कौन थी पाकिस्तान की ओर से, जुल्फिकार अली भुट्टो, ठीक है, सब एनसीईआरटी है, जुल्फी जुल्फिकार अली भुट्टो। और आप कहोगे सर ये क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है हमारे लिए, इसलिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, एक तो एनसीईआरटी का पार्ट है, दूसरा आपका ये अंतर्राष्ट्रीय संबंध से संबंधित क्वेश्चन बन जाते हैं, तो इस तरह के क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए। तो शिमला समझौता कब हुआ था ये भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा उस समय जो अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो घटनाक्रम हो रहा था उसमें एक और बहुत महत्वपूर्ण घटना है परमाणु अप्रसार संधि यानी एनपीटी, यानी परमाणु अप्रसार संधि जो है वो कब हुई थी, 1968 में। तो अगला क्वेश्चन देखो आप लोग, परमाणु अप्रसार संधि, परमाणु अप्रसार संधि यानी परमाणु जो हथियार वगैरह हैं, परमाणु परीक्षण है, उस पर बैन लगाता था, ठीक है। परमाणु अप्रसार संधि, इस पे भारत ने साइन नहीं किए। संधि ये कब हुई थी, 1968 के, जिसमें भारत ने सिग्नेचर नहीं किए थे, ठीक है। ये क्या था, परमाणु हथियार इसमें कहा गया था जिसने बना दिए हैं वो ठीक है, लेकिन आगे से कोई भी परमाणु परीक्षण नहीं करेगा, परमाणु हथियारों को बढ़ावा नहीं देगा, सिर्फ एनर्जी वगैरह पॉजिटिव थिंग के लिए परमाणु एनर्जी को यूज करेगा। इस टाइप के भारत ने कहा ना भाई इतना बेवकूफ़ मैं नहीं हूँ। भारत क्या कई देश, दो तीन देश और भी हैं, क्यों, क्योंकि इसमें जो डेवलप जो अभी स्थायी मेंबर है यूएनओ के, जैसे चाइना है, यूए आपका सोवियत रूस है, अमेरिका है, फ्रांस और ब्रिटेन है, इन लोगों ने क्या कर दिया था, पहले ही परमाणु परीक्षण कर लिया था। और परमाणु परीक्षण करने के बाद फिर लेके आ रहे हैं परमाणु प्रसार संधि और बोल रहे हैं कि अब इस पे कोई भी परीक्षण नहीं करेंगे हम लोग, परमाणु हथियारों को कम करेंगे। भाई जब तुमने कर दिया तो अपनी सुरक्षा तो तुमने बना ली, लेकिन दूसरे देशों को क्यों नहीं करने दोगे, भारत का ये कहना था। तो भारत ने इस पर साइन नहीं किए। परमाणु प्रसार संधि कब की है, 1968 की, ठीक है। अगला देखो 1960 के दशक में, 1960 के दशक में सिंडिकेट क्या था, सिंडिकेट, ठीक है। सिंडिकेट क्या था बच्चों, जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी उस पार्टी के अंदर एक मजबूत नेताओं का एक ग्रुप था जिसको सिंडिकेट बोला जाता है, यानी कांग्रेस के भीतर ताकतवर नेताओं का समूह लिख लो, ठीक है। लिखो इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंतर्गत के अंदर ताकतवर नेताओं का जो समूह था, नेताओं का समूह, ये क्या कहलाता था, सिंडिकेट कहलाता था। बहुत हिट था उस समय, ठीक है। इंदिरा गांधी वगैरह के खिलाफ भी इन लोगों ने काम किया था, उनको चुनाव मतलब पार्टी से चुनाव टिकट नहीं देना चाहते थे। तो सिंडिकेट 1960 के दशक में क्या था अगर आपसे पूछता तो ये पता चल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, जब इंदिरा गांधी सत्ता में आई थी उनका बहुत बड़ा काम था, इसको बोला जाता है चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण, नेशनलाइजेशन ऑफ फोर्टीन्थ बैंक, ठीक है, राष्ट्रीयकरण। इसमें चौदह बैंकों को नेशनलाइज कर दिया गया था। ये हुआ था 1969 में, और उस समय किसके, कौन थी प्रधानमंत्री? इंदिरा गांधी के समय हुआ था, ठीक है। ब्रैकेट में लिखो इंदिरा गांधी के समय चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था 1969 में। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन इसको कर देना। और इसी के दौरान इन्होंने एक नारा दिया था जिसको बोलते हैं गरीबी हटाओ। तो क्वेश्चन लिखो, गरीबी हटाओ का नारा किसने दिया था? गरीबी हटाओ का नारा जो दिया था वो किसने दिया था, अगर क्वेश्चन पूछता है तो आप लोगों का आंसर होगा इंदिरा गांधी जी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया था। अब देखो एक और मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बताता हूं मैं। जैसे आप लोग सभी जानते हैं जब हमारा देश आजाद हुआ था उस समय कई देसी रियासतें हुआ करती थी, और उन देसी रियासतों को, देसी रियासतें मतलब जहां पर राजा महाराजा शासन करते थे, ब्रिटिश के अधीन भी थे, कुछ स्वतंत्र भी थे, तो उन देसी रियासतों के जो राजा महाराजा थे उन्होंने भारत में अपने आप को जब विलय भी किया तो उन्होंने कई शर्तें रखी। उसमें एक शर्त इस प्रकार की थी, एक कंडीशन ये थी कि उन लोगों ने ये कहा हमें जो है जब हम भारत में विलय करेंगे तो कई प्रकार की सुविधाएं मिलनी चाहिए, ठीक है, जैसे हमें निजी संपत्ति, प्राइवेट प्रॉपर्टी रखने का अधिकार होना चाहिए, इसके अलावा सरकार हमें कुछ भत्ते देगी, अलाउंसेस देगी, तो इसको जो टर्मिनोलॉजी बोलते हैं उसको बोलते हैं प्रीवी पर्स, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन लिखो, प्रीवी पर्स को समाप्त कब किया गया? प्रीवी मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, पर्स समाप्त, प्रीवी पर्स व्यवस्था समाप्त लिखो, कब की गई थी? 1971 के समय, ठीक है, 1970-71 में इसको समाप्त कर दिया गया था। और कौन थी उस टाइम प्रधानमंत्री? इंदिरा गांधी। अगर आपको ये पता नहीं चल रहा कि प्रीवी पर्स क्या था तो यहाँ लिख लो, देसी रियासतों के राजा महाराजाओं को, देसी रियासतों के राजा महाराजाओं को निजी संपत्ति, प्राइवेट प्रॉपर्टी, ठीक है, निजी संपत्ति रखने का अधिकार तथा सरकारी भत्ते मिलते थे, तथा सरकारी भत्ते दिए जाते थे, जिससे कि कई लोग नाखुश थे क्योंकि इसमें सरकार का बहुत अपव्यय हो रहा था और ये बहुत ज़्यादा ताकतवर थे, प्रॉपर्टी का एक ही और डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा था, इनने बहुत ज़्यादा पैसा जमा कर लिया था, तो इसको बोला गया था प्रीवी पर्स सिस्टम। और प्रीवी पर्स सिस्टम को समाप्त कर दिया गया था संशोधन द्वारा उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी की सरकार द्वारा इसको समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। इसके साथ ही आपका यहाँ पर पॉलिटी का जो सेशन है, जितना मैं समझ रहा हूँ, अगर एनसीईआरटी से क्वेश्चन आएगा तो आप ईजिली उसको कर जाएंगे। बाकी बच्चों देखो, मैंने पहले भी कहा है कि जिन बच्चों ने क्लासेस पढ़ी हैं पहले, उनका तो होना ही होना है बेड़ा पार्टी का, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि सारी चीज़ें मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाई हैं, चाहे पॉलिटी हो चाहे कुछ भी हो, तो वहाँ से आप लोग क्वेश्चन ईजिली क्या कर पाएंगे, सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। अब जैसे ही हम लोग इधर आएंगे, हम लोग क्या देखेंगे डे ट्वेंटी सेवन में हिंदी की कुछ फैक्ट, ठीक है। अब हिंदी भी मान के चलिए, जैसे आज ट्वेंटी सेवन है, थर्टी फाइव मैक्सिमम, यानी 35 क्लास अधिकतम होंगे जहां पर हिंदी के क्वेश्चन आएंगे, उसके बाद हिंदी भी बंद हो जाएगी। तो आपका जैसे ही हिंदी बंद होगा आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन कहाँ बढ़ेंगे उत्तराखंड के। मुस्कुरा दीजिए, फिर मुस्कुराइए। मैं कह रहा कि अगर आप खुश हैं, अगर आप पॉजिटिव हैं, अगर आपका मन या माइंड जो है कहता है कि हाँ यार हो तो सही रहा है, कुछ भी कहो सर करा तो सही रहे, हमारा भी कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, सर भी मेहनत कर रहे हैं, सब चीज़ तो हमें दे रहे हैं जो हम जितना वो कर सकते हैं, तो मुस्कुराइए। फिर कह रहा हूँ कि मुस्कुराइए, पढ़ाई के साथ साथ मुस्कुराहट जरूरी है, कहीं अपनी मासूमियत ना खो बैठो। इतने सुंदर इतने स्मार्ट हो, फिर अब बताओ टेंशन लोगे, झुर्रियाँ पड़ेंगी, झाइयाँ पड़ेंगी, कल के दिन शादी होने में दिक्कत होगी, लड़की पसंद नहीं करेगी, फिर कितना टेंशन होगा बताइए। तो तनाव लेना तो कोई सॉल्यूशन ही नहीं है। अगर आपको कोई भी समस्या होती है उसके समाधान तक आपको पहुंचना है, उसको रास्ता खोजना है किस प्रकार से आप उसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। अगर आप तनावग्रस्त रहेंगे, आप परेशान रहेंगे, एक तो खुद के लिए हार्मफुल है, दूसरा आपके परिवारजन भी आपसे नाखुश हो जाएंगे, वो भी कहेंगे कि 24 घंटे गम में ही डूबा रहता है। तो लोग उस टाइम ये नहीं कहेंगे कि करियर के चक्कर में टेंशन है, कहेंगे कि यार भाई गर्लफ्रेंड ने धोखा दे दिया, ब्रेकअप हो गया होगा, टेंशन ले रहा होगा, कुछ गलत काम कर रहा होगा, इस प्रकार से, ठीक है। तो आप मुस्कुराहट के साथ अपने प्रतिद्वंदियों को, अपने दुश्मनों को जवाब दीजिए, अपने कर्म करते रहिए, मेहनत करते रहिए, सफलता की सीढ़ी आप धीरे धीरे चढ़ रहे हैं। एक दिन ऐसा आएगा जिस दिन आप उस सीढ़ी के टॉप में होंगे और मंजिल भी आपके पास होगी और उसको जीने का, उसको पाने का मजा ही कुछ और होगा, ठीक है। तो देखिए डे 27 के अंदर हिंदी में एक टॉपिक आपका है जनसंचार। जनसंचार के कुछ क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए और ऐसा नहीं कि मैं crash course से करा रहा हूं तो आंख बंद करके कुछ भी पढ़ाए जा रहा हूं, ऐसा नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपका आयोग कुछ भी पूछ सकता है, ये आप जानते हैं, इसलिए हम ये चाहते हैं कि एनसीईआरटी आधारित जो भी चीजें हैं वो हम कवर कर जाएं, ठीक है। तो लिखो, जनसंचार के प्रचलित माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम क्या है? जनसंचार के प्रचलित, जनसंचार के प्रचलित माध्यमों में, जो प्रचलित मतलब जो चल रही हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि कुछ और, प्रचलित माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम, सबसे ओल्ड, मोस्ट ओल्ड, ठीक है, सबसे पुराना माध्यम क्या है? ये है बच्चों मुद्री, मुद्रा यानी मुद्रा, ठीक है, ये सबसे पुराना है मुद्रित माध्यम। सबसे पुराना क्या है? मुद्रित यानी प्रिंटिंग, प्रिंटिंग मीडिया, मुद्रित माध्यम, ठीक है, जिसमें प्रिंट है। और सबसे आधुनिक कौन सा है? सबसे मॉडर्न है इंटरनेट। सबसे आधुनिक कौन सा है? इंटरनेट है, ठीक है, इंटरनेट। और ये जो टॉपिक है मैंने आपको यूके ट्रिपल एस सी वाले फोल्डर के अंदर पहले भी करा रखा है, जनसंचार के क्वेश्चनों में भी करा रखा है। कभी आपसे पूछे फीडबैक क्या है, डिकोडिंग क्या है, इनकोडिंग क्या है, ये सब चीजें मैंने आपको बताई हुई हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, फ्लैश क्या होता है? यानी एक पत्रकारिता में एक टर्मोलॉजी आती है फ्लैश।
फ्लैश नाम से ही लग रहा है आपको, फ्लैश। फ्लैश क्या है, इसके आगे डैश करके लिखो, बड़ी खबर कम शब्दों में तत्काल सूचना के रूप में दर्शकों तक पहुंचाना ही क्या है, फ्लैश है। जैसे कोई आता नहीं कि बहुत बड़ी न्यूज होती है लेकिन उसको तुरंत ये न्यूज वाले क्या करते हैं, दर्शकों तक पहुंचाते हैं, भले ही उसका चित्र हो ना हो, लेकिन नीचे से फ्लैश आने लग जाता है। जैसे ब्रेकिंग न्यूज आता है उसी प्रकार से फ्लैश आता है फटाफट, ठीक है। तो लिखो किसी बड़ी खबर को, किसी बड़ी खबर को कम शब्दों में, खबर क्या होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, ठीक है। बड़ी खबर को, आपको ये क्वेश्चन ऐसे नहीं पूछेगा कि फ्लैश क्या है, आपको डेफिनेशन के रूप में पूछेगा। बड़ी खबर को कम शब्दों में, कम शब्दों में तत्काल दर्शकों तक पहुंचाना, तत्काल दर्शकों तक पहुंचाना, ठीक है, तत्काल दर्शकों तक पहुंचाना क्या कहलाता है, फ्लैश कहलाता है। इस प्रकार से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। अगला लिखो, जनसंचार के अंतर्गत इलेक्ट्रॉनिक माध्यम कौन कौन से हैं। जनसंचार के अंतर्गत इलेक्ट्रॉनिक माध्यम के उदाहरण लिखिए। इलेक्ट्रॉनिक माध्यम कौन कौन से हैं, यानी इलेक्ट्रॉनिक मीडियम कौन कौन से हैं, तो आप लोग लिख लीजिए इलेक्ट्रॉनिक माध्यम यानी इलेक्ट्रॉनिक मीडियम, ये कौन कौन से हो गए। एक तो इंटरनेट है, ठीक है, रेडियो है, ये सब के सब क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मीडियम है। साथ ही साथ टेलीविजन है, कंप्यूटर है, ठीक है, टेलीविजन हो गया और कंप्यूटर, ये सब के सब क्या हैं बच्चों, इलेक्ट्रॉनिक मीडियम है आदि का। जैसे समझ जाना कि इलेक्ट्रॉनिक मीडियम क्या होते हैं करके, इसी से पता चल जाएगा, तो कॉमन सेंस है। अगला क्वेश्चन लिखो, एक शब्द आता है इसमें पत्रकारिता में, उसको बोलते हैं ड्राई एंकर। क्या आता है, ड्राई एंकर। तो लिख लीजिए, समाचार के चित्र नहीं आने तक दर्शकों को रिपोर्टर से मिली जानकारी के अनुसार सूचना देना ही ड्राई एंकर का काम होता है। तो लिखो ड्राई एंकर, ठीक है, तो लिखो ड्राई एंकर के आगे डैश करके लिखो, समाचार के चित्र नहीं आने तक, समाचार के चित्र नहीं आने तक, कभी कभी आपने न्यूज में देखा होगा ना, चित्र नहीं मिलते लेकिन वो बोलते रहता है, वो फ्लैश करके दिखाते बोलते रहेगा मीडिया वाला। समाचार के चित्र नहीं आने तक दर्शकों को, समाचार के चित्र नहीं आने तक दर्शकों को रिपोर्टर से मिली जानकारी के अनुसार सूचना देना, ठीक है, ड्राई एंकर कहलाता है। यानी समाचार मतलब क्या लिखोगे, समाचार के चित्र नहीं आने तक दर्शकों को रिपोर्टर के अनुसार सूचना देना, जानकारी देना या सूचना देना ही क्या कहलाता है, ड्राई एंकर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, वेब पत्रकारिता का प्रयोग किस चीज के लिए किया जाता है? वेब पत्रकारिता का प्रयोग ये होता है बच्चों इंटरनेट में, ठीक है, इंटरनेट में वेब पत्रकारिता का प्रयोग कहां पर किया जाता है, इंटरनेट में किया जाता है। क्वेश्चन लिखना है आपको, वेब पत्रकारिता का प्रयोग कहां किया जाता है, इंटरनेट में, ठीक है। अगला क्वेश्चन लिखो, आ, मतलब ये आ, लिखना आप लोग, वो सबसे बहुप्रचलित यानी सबसे ज्यादा प्रचलित, मतलब पत्रकारिता में सबसे ज्यादा प्रचलित शैली कौन सी है? लिखो, पत्रकारिता के क्षेत्र में सबसे प्रचलित शैली, सबसे अधिक प्रचलित शैली, इसको बोलते हैं बच्चों उल्टा पिरामिड शैली। मैं बताता हूं, ठीक है, उल्टा पिरामिड शैली, उल्टा पिरामिड शैली, यानी पत्रकारिता के क्षेत्र में सर्वाधिक प्रचलित शैली कौन सी है, अगर क्वेश्चन पूछेगा तो लिखना उल्टा पिरामिड शैली बता देना। उल्टा पिरामिड में क्या होता है, देखो जैसे जो न्यूज है ना, चाहे किसी भी प्रकार की हो, सबसे पहले कैसी न्यूज दिखाई जाती है आपको, जो बहुत फेमस हो, उसके बाद उससे घटते हुए क्रम में, उसके घटते हुए क्रम में, उसके घटते हुए क्रम में, उसके, यानी जो न्यूज का क्रम होता है सबसे अधिक फेमस से कम फेमस की ओर घटते रहता है, यानी सबसे बड़ी खबर सबसे पहले, उसके बाद उससे छोटी, उसके बाद उससे छोटी, ऐसा ही तो होता है ना, तो उसको बोला जाता है उल्टा पिरामिड शैली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखो, समाचार लेखन का कार्य करने वाले को क्या कहते हैं? संवाददाता। समाचार लेखन के का, फिर कहने लगे हैं एक सर क्या पढ़ा रहे हो, मैंने फिर कह दिया जनसंचार। समाचार लेखन के कार्य करने वाले को क्या कहा जाता है? संवाददाता। ठीक है, समाचार लेखन के कार्य करने वाले को क्या बोला जाता है? संवाददाता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है, हिंदी में नेट पत्रकारिता की सबसे बड़ी अड़चन क्या है? यानी हिंदी के क्षेत्र में अगर आप नेट पत्रकारिता करना चाहते हैं, इंटरनेट पत्रकारिता करना चाहते हैं, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है फॉन्ट की है, क्योंकि आप लोग जानते हैं फॉन्ट ही नहीं मिलते, आप कुछ ऐसे शब्द लिखने हैं उसका फॉन्ट ही नहीं मिलेगा, क्या कर लोगे? देखो हिंदी पत्रकारिता के क्षेत्र में, नेट पत्रकारिता के क्षेत्र में सबसे बड़ी, हिंदी पत्रकारिता के क्षेत्र में ऐसे लिखना, हिंदी में नेट पत्रकारिता की सबसे बड़ी अड़चन, हिंदी में नेट पत्रकारिता, इंटरनेट की सबसे बड़ी अड़चन, की सबसे बड़ी अड़चन, सबसे बड़ी अड़चन लिखो, हिंदी में नेट पत्रकारिता की सबसे बड़ी अड़चन, अड़चन मतलब प्रॉब्लम, ठीक है, ये है बच्चों फॉन्ट, यानी फॉन्ट ही नहीं मिलता कि क्या लिखा जाए, इसीलिए नेट पत्रकारिता बहुत ज़्यादा सफल नहीं हो पाती फॉन्ट की वजह से। अगला क्वेश्चन लिखना आपको, संपादकीय पृष्ठ पर प्रकाशित अनाम लेख क्या कहलाता है? जैसे आप एडिटोरियल पेज पढ़ते होंगे ना, तो संपादकीय पृष्ठ बोलते हैं, उस पर अनाम लेख होता है, नाम नहीं होता है उसमें, ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा सीधे सीधे लिखा होता है, क्योंकि वो क्या होता है, वो न्यूज़पेपर के अपने विचार होते हैं, ठीक है, उसको बोला जाता है संपादकीय, यानी अखबार का दृष्टिकोण व्यक्त करता है। तो लिखो संपादकीय पृष्ठ पर, संपादकीय पृष्ठ पर अनाम लेख क्या कहलाता है? अनाम लेख ये कहलाता है बच्चों एडिटोरियल, यानी संपादकीय। अब इसके ब्रैकेट में लिख लो, यह अखबार का दृष्टिकोण होता है, यह अखबार के दृष्टिकोण को व्यक्त करता है, चाहे जो भी न्यूज़पेपर हो ये उसका अपना विजन होगा, अपना दृष्टिकोण होगा। अगर कभी ये पूछता है कि किसी भी आ, आ, मतलब ये अखबार में या किसी भी न्यूज़पेपर में जो अखबार का दृष्टिकोण होता है वो कहाँ पर पब्लिश होता है, तो वहाँ पर संपादकीय में लिखना है, ठीक है। तो ब्रैकेट में लिखो अखबार का दृष्टिकोण व्यक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, पत्रकारिता की भाषा में इंट्रो क्या होता है? पत्रकारिता की भाषा में पत्रकारिता की भाषा में इंट्रो, इंट्रो को बोला जाता है बच्चों मुखड़ा, जो स्टार्टिंग में नहीं होता, वो जो स्टार्टिंग में दिया होता है कि हेडिंग होगी, उसके बाद बेसिक बेसिक पॉइंट दिए होते हैं, ये सब इंट्रो, यानी पत्रकारिता की भाषा में इंट्रो का क्या मतलब होता है, मुखड़ा, मुखड़ा बोला जाता है इंट्रो को, ठीक है। अगला लिखना है आपको, पत्रकारिता में बीट शब्द क्या है, यानी बीट शब्द भी आता है पत्रकारिता के क्षेत्र में, और उसको बोला जाता है जो न्यूज़पेपर के टाइप होते हैं, जैसे political news, economical news, sports news ना, इसको बोला जाता है बीट शब्द। लिखो पत्रकारिता में बीट शब्द का क्या अर्थ है, पत्रकारिता में बीट शब्द का क्या अर्थ है, यह है खबरों का प्रकार, खबरों के प्रकार, खबरों के प्रकार, यानी न्यूज के जो टाइप होते हैं, ठीक है, उसको बोला जाता है बीट शब्द, ठीक। अगला क्वेश्चन लिखना है आपको, फोन इन, ये तो छोड़ो, भारत का पहला छापखाना लिखो पंद्रह सौ छप्पन में गोवा में, भारत का पहला छापखाना, छापखाना ये कब बना था, पंद्रह सौ छप्पन में, कहां पर स्थापित हुआ था, गोवा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने लिखना है, ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ छत्तीस में। लिखो ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना कब हुई थी, नाइनटीन हंड्रेड थर्टी सिक्स में। अभी किसके अंदर है, एफएम, एफएम के अंतर्गत लिखो, वर्तमान में एफएम के अंतर्गत, ठीक है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटर। अगला लिखना है आपको, पत्रकारिता के प्रमुख प्रकार कौन कौन से हैं, यानी पत्रकारिता के प्रकार लिख लीजिए आप, पत्रकारिता के प्रकार लिख लीजिए, ठीक है। पहला आपने लिखना है खोजपरक पत्रकारिता, जैसे जो इधर उधर जाके खोजते हैं, उसकी जड़ तक पहुंचते हैं, उसको बोला जाता है खोजपरक पत्रकारिता, ठीक है। ये तो नाम से ही आपको पता चल गया। सेकंड आपको लिखना है विशेषीकृत, किसी स्पेशल न्यूज जो होता है, जैसे विशेष न्यूज होगी उसी की ओर ओरिएंटेड होंगे वो, उसको बोला जाता है विशेषीकृत, ठीक है। आपने देखा होगा जैसे कई इकोनॉमी से संबंधित न्यूज़पेपर होते हैं, विशेषीकृत, विशेषीकृत लिख देना है, ठीक है। थर्ड आपको लिखना है वॉच डॉग। वॉच डॉग क्या होता है, थर्ड यहां लिख देता हूं, ठीक है। वॉच डॉग के आगे लिखना, ऐसा ऐसी पत्रकारिता जो सरकार की हर एक्टिविटी पे ध्यान देती है, उसको वॉच डॉग एक प्रकार से देखी रहेगी, कहीं गलत तो नहीं हो रहा, कहीं भ्रष्टाचार तो नहीं हो रहा, इस प्रकार की पत्रकारिता को बोलते हैं वॉच डॉग। नेक्स्ट लिखना है आपको एडवोकेसी, फोर्थ लिखना है एडवोकेसी। एडवोकेसी के ब्रैकेट में लिख देना किसी विशेष प्रकार की विचारधारा से संबंधित एडवोकेसी, एडवोकेसी यानी कोई न्यूज़पेपर इस प्रकार के होते हैं ना, किसी खास विचारधारा को ही दिखाते हैं, उसको बोलते हैं एडवोकेसी पत्रकारिता। और लास्ट होता है वैकल्पिक, फोर्थ क्या लिखना है, वैकल्पिक पत्रकारिता, ठीक है। बाकी देखना इसके अंतर्गत जनसंचार वाला जो टॉपिक है, मैंने आपको दो बार इससे पहले भी इसके क्वेश्चन कराए हैं, आज भी करा दिए, तो ये टॉपिक भी आपका एंड हो चुका है, क्योंकि अगर इससे क्वेश्चन अगर आप आएगा तो वो जनरल वे में क्वेश्चन आएगा, वो आप ऑप्शन पढ़ के ही टिक कर जाएंगे, ठीक है। वो बहुत टिपिकल क्वेश्चन आने की उम्मीद नहीं है, और टिपिकल अगर आएगा तो वो इन्हीं में से या इस क्लास से या इससे पिछली प्रीवियस क्लास मैंने जनसंचार की कराई वहां से आएगा। हालांकि इसका यूके ट्रिपल एस सी वाले फोल्डर में देखना प्ले लिस्ट में, वहां भी जनसंचार वाला टॉपिक कराया है, उससे आपका काम बन जाएगा, ठीक है।
अब आपकी आत्मा को शांति देने के लिए, आपकी आत्मा को तृप्ति देने के लिए यहाँ से अब आपका उत्तराखंड शुरू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उत्तराखंड का पोर्शन अगर हम देखेंगे तो वो मेजर सेक्शन कंप्लीट करता है, तो हिंदी लगभग लगभग एंड की ओर है, तो हिंदी में बहुत ज़्यादा मुझे अब टाइम नहीं लगने वाला है, तो मैं उत्तराखंड का पोर्शन अब शुरू करूंगा। ध्यान देना उत्तराखंड, क्योंकि आज डे 27 हो गई है लगभग, ठीक है। अब हमारे पास बचे हैं तीन दिन डे तीस तक के, और उसके बाद साठ क्लास, यानी 63 क्लासेस इसके बाद अब बचती हैं, ठीक है। तिरसठ क्लास में उत्तराखंड का पोर्शन कैसे जाएगा, देखो हम यूके हिस्ट्री के फैक्ट देख लेंगे इस इन्हीं क्लासों में, ठीक है। और ऐसे बच्चे भी देख सकते हैं जिसने उत्तराखंड पढ़ी ही नहीं है, वो भी मतलब एक बहुत हद तक आ, उनका फायदा ही होगा, ठीक है। बाकी उत्तराखंड हिस्ट्री के अलावा हम इस पर डिस्ट्रिक्ट सीरीज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, हम इसमें इंडिविजुअल टॉपिक सीरीज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, और इसके अंदर हम उत्तराखंड परीक्षावाणी तो नहीं कराऊंगा क्योंकि परीक्षावाणी कराई हुई है मैंने आपको, परीक्षावाणी देखते रहता, लेकिन कुछ question Parikshavani, Windsor year book, current affair Uttarakhand के, ठीक है, ये तीनों जगह से आएगा। तो इतने क्लासेज हैं हमारे पास उत्तराखंड के लिए, और मटेरियल भी इतना ही होगा, डेज है हमारे पास 63, ठीक है। अब मैं आप कहोगे सर कुछ नया नया नहीं बच्चों, देखो आप खुद जानते हैं यार, एक बार बताओ, अनाप शनाप पढ़ा दूंगा मैं आपको, इधर उधर का पढ़ा दूंगा, जिसका लेना न देना ही आपके एग्जाम से, क्या फायदा बताओ। फिर मुझसे बड़ा बेवकूफ इंसान कौन होगा इस प्रकार के जो काम करेगा। आपको एग्जाम में crash course से क्वेश्चन चाहिए तो crash course से क्वेश्चन बताइए, इसी तरीके से तो क्वेश्चन पूछेगा ना, इससे बाहर से पूछेगा। उन क्वेश्चनों को ढूंढने में अगर मैं अपनी एनर्जी वेस्ट करूं, उन क्वेश्चन को पढ़ाने में आप अपनी एनर्जी खाऊं, और उन क्वेश्चन को पढ़ने में आप अपनी एनर्जी वेस्ट करो, तो कितनी बड़ी, मतलब हम लोग कहाँ जा रहे हैं ये खुद सोचिए ना। कहते तो हम कि हम सिलेक्शन लेंगे, हमें रिजल्ट चाहिए, लेकिन पढ़ा क्या रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्यों राह से अगर हम भटक रहे हैं इस तरीके से, फिर ऐसे पढ़ने का कोई भी फायदा नहीं है, ठीक है। ये हमारा तरीका रहेगा। फिर मुस्कुराइए, अभी कह रहा हूं कि फिर से मुस्कुराइए। उत्तराखंड में याद नहीं होता, याद नहीं होता करके चिल्ला चिल्लाते आपने मुझे परेशान कर दिया। ये इस तरीके से हम लोग पैटर्न पे पढ़ेंगे। और मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा, जैसे मैं ये उत्तराखंड की चीजें पढ़ाऊंगा जो आपने मेरे से पढ़ी हैं, चाहे ये पढ़ा है, ये पढ़ा, ये पढ़ा, ये पढ़ा, ठीक है, साथ साथ ही रिवीजन शुरू करना है। मतलब आज की क्लास जैसे आप लोग पढ़ोगे, क्योंकि उत्तराखंड में जानता हूं कि 40 नंबर का है, आज की क्लास आपने पढ़ी, आपने क्या किया, जितना मैंने पढ़ा है साथ साथ ही मेरे साथ साथ पढ़ा, 63 डेज के अंदर आपकी उत्तराखंड बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगी जहां आप हैं अभी, और उसके बाद आप पहुंच जाएंगे बहुत बड़ी बड़ी आंखों के साथ बत्तीसी फाड़ते हुए, ठीक है। ये उसके बाद कान भी निकलेंगे, बाल भी दिखेंगे, गर्दन भी दिखेगी, सब कुछ दिखेगा। तो थोड़ा सा समय लेगा, थोड़ी सी चीज़ें टैकल करने में टाइम लगता है, तो हो जाएगा सब अच्छे से, ठीक है। तो देखिए उत्तराखंड आज से हम लोग शुरू कर रहे हैं, जितना मैंने करा दिया वो तो है ही है, अब उससे आगे को भी हम लोग देखेंगे। पहला क्वेश्चन उत्तराखंड का लिखना है उसी सीरीज से, ठीक है, उसी सीरीज से एक बार इतिहास कंप्लीट, एक बार डिस्ट्रिक्ट सीरीज कंप्लीट, इस तरीके से। पहला क्वेश्चन लिखो, उत्तराखंड में प्रागैतिहासिक शैलाश्रय चित्रों की पहली खोज किसे माना जाता है? यानी उत्तराखंड में प्रागैतिहासिक, प्रागैतिहासिक जब इतिहास के लेखन की कोई जानकारी नहीं थी, ठीक है, प्रागैतिहासिक उत्तराखंड में प्रागैतिहासिक, उत्तराखंड में प्रागैतिहासिक शैलाश्रय मतलब पत्थरों पे जो लिखा गया था या पत्थरों के पास जो रहते थे, शैलाश्रय की प्रथम खोज, प्रथम खोज किसको माना जाता है? लखु उडियार को। किसको माना जाता है? लखु उडियार को, ठीक है। अब लोग आप जानते हैं लखु उडियार किस जिले में पड़ता है अपने आप में? अल्मोड़ा में। पहला क्वेश्चन, किस नदी के तट पर? सुयाल नदी के तट पर। कब इसकी खोज हुई थी? 1968 में, कहीं 1964 60 कुछ दिया होगा, ठीक है। मैक्सिमम किताबें उन्नीस सौ अड़सठ ही देती है। इसके अलावा किसने की थी? डॉक्टर एम सी जोशी ने। खोजकर्ता कौन थे? डॉक्टर एम सी जोशी जी ने इसकी क्या की थी? खोज की थी। ये आपको पता होना चाहिए। तो अब ये देखो रिवाइज भी होगा, आपका काम भी बन जाएगा, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है, अल्मोड़ा के जो प्रसिद्ध शिलाश्रय हैं यानी पत्थरों पे जो चीजें मिली है वो कौन कौन से हैं, आप लोगों को लिखना है। लिखो, अल्मोड़ा के प्रमुख शिलाश्रय या शैलाश्रय कौन कौन से हैं, ठीक है, जो अल्मोड़ा में पाए गए हैं। देखो कौन कौन से हैं। एक कभी क्वेश्चन अगर आता है आपका, फड़का नौली कहाँ है, क्यों जाना जाता है फड़का नौला या फड़का नौली। सेकंड फलसीमा, सेकंड फलसीमा। थर्ड लिखना आपको ल्वेथाप और पेटसाल, ल्वेथाप। नेक्स्ट लिखना आपको पेटसाल, ठीक है। और एक लिखना है काला माटी और मल्ला पैनाली, काला माटी और मल्ला पैनाली। ये सब के सब क्या हैं अपने आप में अल्मोड़ा के शैलाश्रय हैं, ठीक है। इसी प्रकार से बच्चों चमोली के भी हैं दो, तो दो लिखो चमोली के शैलाश्रय। चमोली के जो शैलाश्रय हैं दो हैं बहुत फेमस। एक को बोलते हो आप लोग क्या, किमनी गांव, दूसरे को बोलते हो आप लोग क्या, ग्वारख्या उड्यार। तो ग्वारख्या उड्यार और किमनी गांव लिखो, ठीक है। ये मैं सुयाल नदी मिटा रहा हूं यहाँ से, ठीक। ग्वारख्या उड्यार लिखो यहाँ पे, ग्वारख्या, कभी पूछेगा ग्वारख्या उड्यार कहाँ है, चमोली में। और दूसरा किमनी गांव, किमनी गांव, ये दोनों फेमस हैं। ग्वारख्या उड्यार के ब्रैकेट में लिखो अलकनंदा नदी के तट पर, अलकनंदा, और किमनी गांव के ब्रैकेट में लिखो पिंडर घाटी में, ठीक है, पिंडर नदी। तो एक को लिख दिया आपने चमोली का ग्वारख्या उड्यार अलकनंदा, दूसरे को लिख दिया किमनी। अब क्वेश्चन पूछने के तरीके देखो, यहाँ से तो ये पूछ सकता है प्रथम खोज की कौन सी मानी जाती है, दूसरा कब खोजी गई थी, कहाँ खोजी गई है, किसने खोजी थी। दूसरा अल्मोड़ा के प्रमुख शैलाश्रय मिलाने को पूछ सकता है कि कौन से अल्मोड़ा में है या नहीं है। चमोली का भी पूछ सकता है किस नदी के तट पर है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपने लिखना है, लाखू उडियार जो प्रथम शैलाश्रय, इसका मुख्य विषय क्या है, सामूहिक नृत्य लिख देना इसका, ठीक है। देखो लाखू उडियार का प्रमुख विषय क्या है, सब्जेक्ट क्या है, मतलब क्या चीज उसमें दिखाई गई है। लाखू उडियार में सामूहिक नृत्य दिखाया गया है, इसका मेन जो सब्जेक्ट है यानी ग्रुप में नृत्य कर रहे हैं, ठीक है, सामूहिक नृत्य इसको दिखाया गया। इसको आप लोग ध्यान रखना कि सामूहिक नृत्य इसके अंतर्गत दिखाया गया लाखू उडियार में। अगला लिखना है आपको जैसे सामूहिक नृत्य, अब इसमें कई मल्टी कलर का प्रयोग हुआ है, कलर लिख लो इसमें सफेद, गेरू, गुलाबी, काला, ये सारे कलर का इसमें यूज किया गया है, सफेद, गेरू, गुलाबी व काला, ये सब के सब क्या है, इसमें कलर है। एक बार पूछ चुका है आयोग आपका कि कौन से कलर का इसमें प्रयोग किया गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है, चित्रकला की दृष्टिकोण से सबसे सुंदर किसको माना जाता है? ग्वारखिया गुफा को, ठीक है। लिखो, चित्रकला की दृष्टि से, चित्रकला की दृष्टि से सबसे सुंदर, सबसे सुंदर चित्र किसको माना जाता है? ग्वारखिया को, ग्वारखिया गुफा, ठीक है। और इसका जो सब्जेक्ट है बेसिकली इसका ग्वारखिया गुफा का, वो है इसका पशुओं को हाका देकर घेरना। देखो मुख्य विषय, मुख्य विषय लिखना है, पशुओं को हाका देकर घेरना, ठीक है। होता नहीं वो हाका देना कंट्रोल करने के लिए, पशुओं को हाका देकर घेरना, इसका क्या है बच्चों, सबसे मेन सब्जेक्ट हुआ करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, उत्तराखंड में आद्य इतिहास का प्रथम स्रोत किसको माना जाओगे, प्रधान स्रोत क्या है? आद्य इतिहास का जो प्रधान स्रोत है, आद्य इतिहास में जहां से थोड़ा थोड़ा आपको लिखने की जानकारी वगैरह मिल जाती है। प्रागैतिहासिक में तो कुछ ऐसी जानकारी नहीं थी, साहित्य है, ठीक है। लिखो, उत्तराखंड में आद्य इतिहास का प्रमुख स्रोत, उत्तराखंड में आद्य इतिहास का प्रधान स्रोत, प्रधान स्रोत, यहां से सबसे ज्यादा जानकारी मिलती है इस काल की, आद्य इतिहास काल की, वो है अपने आप में साहित्य। किससे मिलती है यहाँ सबसे ज्यादा जानकारी? साहित्य से मिलती है। ये भी आपको क्या रखना है, ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग यहाँ पर कहाँ पे किया गया है? ऐतरेयी ब्राह्मण में। लिखो, उत्तराखंड में उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग मिलता है उत्तराखंड हेतु या इस क्षेत्र हेतु उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग, उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग जो मिलता है वो मिलता है ऐतरेयी ब्राह्मण में, ऐतरेयी ब्राह्मण में, ठीक है। किसमें मिलता है? ऐतरेयी ब्राह्मण में। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, स्कंद पुराण में दो शब्द यूज हुए हैं यहाँ पे, देखना ऐसे ही लिखना जैसे मैं बताऊंगा। स्कंद पुराण जो होता है आपने सुना होगा, इसमें इस क्षेत्र के लिए दो शब्द यूज हुए हैं, गढ़वाल क्षेत्र के लिए केदारखंड और कुमाऊं क्षेत्र के लिए मानस खंड, ठीक है। ब्रैकेट में लिख दो इसका कुमाऊं, इसका गढ़वाल। अगर कभी पूछता है कि केदारखंड शब्द का प्रयोग कहाँ मिलता है स्कंद पुराण में, या मानसखंड में कहाँ मिलता है स्कंद पुराण में, केदारखंड किसके लिए यूज किया गया? गढ़वाल के लिए। मानसखंड कुमाऊं के लिए यूज किया गया। ध्यान देना, केदारखंड में जो है गढ़वाल की सीमाओं का वर्णन भी मिलता है स्कंद पुराण में, ठीक है। इसके आगे लिखो, गढ़वाल की सीमाओं का वर्णन भी मिलता है, गढ़वाल की सीमाओं का वर्णन भी, यानी किसके अंतर्गत गढ़वाल की सीमाओं का वर्णन मिलता है? केदारखंड में, स्कंद पुराण के अंतर्गत, ठीक है। यानी इस केदारखंड में मिलता है क्योंकि इस क्षेत्र को केदारखंड शब्द बोला गया है। और गढ़वाल की जो सीमाएं बताई गई है पचास योजन लंबाई और तीन योजन चौड़ाई बताई गई है, ठीक है। इसके लिखो पचास योजन लंबाई, योजन यूनिट से संबंधित है कुछ, ठीक है, वह तीन योजन चौड़ाई, योजन इसकी क्या बताई गई है, चौड़ाई बताई गई, ये भी आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है, एक पर्वत श्रेणी है, आप लोगों ने सुना होगा बधान पर्वत श्रेणी, तो लिखना है कुमाऊं और गढ़वाल क्षेत्र को सेपरेट करता है यानी पृथक करता है बधान पर्वत श्रेणी जो चमोली के आसपास है, ठीक है। लिखो कुमाऊं और गढ़वाल को पृथक करता है, गढ़वाल प्लस कुमाऊं को पृथक यानी सेपरेट करता है बधान पर्वत श्रेणी। बधान मतलब कि जो चमोली का इलाका है वहां पर स्थित है, ठीक है। बधान पर्वत श्रेणी ये दोनों को क्या करता है, अपने आप में सेपरेट करता है। बधान पर्वत श्रेणी गढ़वाल प्लस कुमाऊं के क्षेत्र को पृथक करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखना है आपको, समस्त तीर्थों का शिरोमणि, शिरोमणि मतलब सर्वश्रेष्ठ, ठीक है, वह समग्र पापों का विनाशक किस स्थान को कहा गया है? ये कहा गया है अपने आप में देवप्रयाग को, ठीक है। लिखो समस्त तीर्थों का शिरोमणि, समस्त तीर्थों का शिरोमणि, शिरोमणि मतलब जो सर्वश्रेष्ठ है उनमें, ठीक है, सिर पर धारण करने वाला शिरोमणि, वह समस्त पापों का विनाशक, वह समस्त पापों का विनाशक किसे कहा गया है? ये कहा गया बच्चों देवप्रयाग को, ठीक है, देवप्रयाग। और देवप्रयाग कहाँ है? टिहरी जिले में। किस नदी के तट पे है? अलकनंदा प्लस भागीरथी, ठीक है। और अलकनंदा और भागीरथी यहाँ से क्या कहलाती है? गंगा कहलाती है, ठीक है। और सास बहू के नाम से कौन सी नदियां जानी जाती है? अलकनंदा व भागीरथी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपने लिखना है, षष्ठी लक्ष्य संहिता की रचना किस स्थान पर हुई है? देखो सप्टी लक्ष्य, सप्टी लक्ष्य संहिता की रचना की रचना किस स्थान पर हुई है? बद्रिकाश्रम में, बद्रिकाश्रम। और किसने की? व्यास जी ने, ठीक है, व्यास जी ने इसकी रचना की, ठीक। और लास्ट क्वेश्चन है आज का, कुर्मांचल और कुमाऊं का वर्णन कहां पर मिलता है? मानस खंड में, ठीक है। कुर्मांचल ऑब्लिक कुमाऊं का वर्णन ये कहां पर मिलता है? मा, मानस खंड में, ठीक है। आज तो उत्तराखंड के इतने ही क्वेश्चन हैं, कल से ही क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है इंक्रीज करा दिए जाएंगे और पढ़ेंगे सीरीज से। ऐसा नहीं कि crash course है, एक पढ़ा दिया इधर का, एक पढ़ा दिया ईरान का, दूसरा पढ़ा दिया तुरान का, तीसरा पढ़ा दिया उज्बेकिस्तान का, चौथा पढ़ा दिया तुर्कमेनिस्तान का, पांचवा पढ़ा दिया कुछ और ही, इस टाइप का नहीं करेंगे हम लोग। इस सीरीज से हम लोग उत्तराखंड हिस्ट्री, अब देखो मैंने पूरा विजन जो मेरा है पूरा मैंने अपना ओपन रख दिया है कि किस तरीके से उत्तराखंड को एंड करेंगे। और हिंदी की क्लास 35वीं क्लास में हमारी एंड हो जाएगी। कल से एंशिएंट हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चन यहाँ से इंक्लूड किए जाएंगे। आपका काम बनना चाहिए, आपको सफलता मिलनी चाहिए। 90 दिनों में अगर आप सफल होने के लिए हाँ, होना आपकी किस्मत में लिखा होगा तो आप हो सकते हैं, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिए। Thank you.